हाँ भाई जिम बाबर, सॉरी बाबर आजम, वाह भाई वाह, क्या खेल खेला है भाई तुम लोगों ने। अरे बाबर आजम तुम्हारी पारी देखकर तो भाई मजा आ गया, क्या पारी खेली तुमने भाई। अठारह रनों की मात्र में बयासी रनों शतक से चूक गए, वरना अगर बयासी रन और बना देते शतक हो जाता और भाई पाकिस्तान को भी जिता देते। क्या बात है भाई। अरे क्या लुल्लू खेल खेल रहे हो तुम लोग। अबे यहाँ अपनी बेइज्जती कराने आए हो तुम, World Cup जीतने आए हो। अबे ऐसे लग रहा है भाई जैसे इस World Cup की सबसे कमजोर टीम कोई है तो वो पाकिस्तान है। क्यों भैया सना का तुम्हें क्या लग रहा है पाकिस्तान की परफॉर्मेंस देख करके? अरे Virat Kohli भैया मुझे लग रहा है कि पाकिस्तान है जो इस World Cup की सबसे कमजोर और सबसे कबाड़ा टीम है। अरे भैया इनसे ना खेला जाना, ये तो बेइज्जती कराने आए हैं। अब देख लो हमारे खिलाफ हमारी कमजोर बॉलिंग के सामने तो इन लोगों ने 345 43 जो भी था वो चेज कर दिया, और यहाँ ऑस्ट्रेलिया वालों ने तीन सौ सड़सठ बना दिया। वो तो भला हो लास्ट में ऑस्ट्रेलिया वालों का कि उन लोगों से रन नहीं बने, वरना 400 पार था। और यहाँ पाकिस्तान वाले अरे एकदम भैया विकेट में तो कोई जान ही ना थी, फिर भी इन लोगों से मैच ना जीता गया। अच्छी खासी बल्लेबाजी कर रहे थे इनके ओपनर बल्लेबाज, लेकिन बाद में आकर के बाबर आजम की बेहतरीन पारी और भैया अपने इनके जो बाकी के अबाड़ा कबाड़ा सबने बेहतरीन पारी खेल करके स्कोर यहाँ पहुँचाया है, नहीं वरना पिच तो बेजान थी ये बेंगलुरु की। और बाकी तुम इनकी गेंदबाजी तो देख रहे हो। अरे भैया बाबर आजम तो शतक से चूके ही चूके हैं, अरे असली शतक से तो वे चूके हैं इनके गेंदबाज हारिस रऊफ, आठ ओवर में तिरासी रन मात्र सत्रह रनों से शतक से चूक गए, शतक तो वो लगाते असली वाला।
अरे भाई बाबर का डाबर यार बहुत बेइज्जती हो रही है तुम्हारी और तुम्हारी टीम की यार ये। अरे भैया तुम तो नंबर वन बल्लेबाज हो, सुनने में आया है नंबर वन तुम्हारी टीम है वनडे में। अरे भैया ऐसे बनो क्या नंबर वन? मुझे तो लगता है भाई सच में तुम जिम्बाबर नेपाल आजम यही हो भैया, जिम्बाब्वे नेपाल श्रीलंका इनके खिलाफ भैया तुम्हारी टीम जीत करके और इनके खिलाफ शतक लगा लगा के भैया तुम लोग नंबर वन बन गए हो। वरना भैया असली नंबर वन तो वो होता है जो भैया बड़े मैचों में चले। बड़े मैचों में तो भैया तुम एकदम लुल्लू खेल खेलते हो, ऐसा लगता है सबसे कबाड़ा तुम ही हो इस World Cup में। पता ना भैया तुम कैसे नंबर वन बन गए, कहीं से दिख तो रहा ना भाई पाकिस्तान ने कहीं वो जलवा दिखाया ना, बैटिंग ना फील्डिंग ना बॉलिंग, कुछ भी तो ना भाई तुम्हारे पास।
भाई Virat Kohli और सना का भाई तुम लोगों को क्या मतलब है कि हम लोग हारे जीते मरे गड़े कुछ भी हो, तुमको क्या है इससे भाई? अरे हम तो हारेंगे भैया, हम तो ऐसे ही टीवी टुटवाएंगे अपने देश में, तुमको क्या मतलब है भैया? हम हारने के लिए तो आए हैं भैया, हमने World Cup थोड़ी जीतना है, हम तो यहाँ अपनी बेइज्जती कराने आए हैं भैया। तुम अपना काम करो, हमें अपना काम करने दो, हम तो ऐसे ही हारेंगे और हम तो शतक लगाएंगे भैया उनके कमजोर टीमों के खिलाफ, हमें नहीं लगाना तगड़ी टीमों के खिलाफ, हमें शतक लगाना ही नहीं है। हम तो भैया जब कमजोर टीम से मैच होगा तभी शतक लगाएंगे। अबे भैया तुम लोगों को दिख नहीं रहा है यार, कितनी अच्छी तो हमारी टीम है। अब देखो हमने फिर भी 305 बना दी है 45 ओवर में। अब वो अलग बात है कि हमारे विकेट भैया एकदम से रुक रुक करके गिरती रही। अब हमारे यहाँ पार्टनरशिप हो जाती तो मैच जीत जाते। तुम लोगों को ये दिख नहीं रहा भाई, तीन सौ सड़सठ का तो स्कोर बना दिया ऑस्ट्रेलिया वाले ने, इतने आसान थोड़ी मैच को जीतना।
अरे वाह बाबर आजम वाह भाई क्या बात की है, तुम बिल्कुल सही जा रहे हो, बस ऐसी बातें करते रहो और मजे काटते रहो, कोई दिक्कत नहीं भाई। अरे हमने तो भाई मजा आ गया तुम्हारे खिलाफ खेलते हुए। अरे भाई एक सौ तिरसठ रनों की पारी और भाई मिचेल मार्श की एक सौ इक्कीस रनों की पारी। अरे भैया मैं तो कहता हूँ पाकिस्तान वालों तुमसे बार बार मैच हो और तुम लोगों को बार बार ऐसे ही कूटे हम, जिस हिसाब से तुम्हारी गेंदबाजी है। लेकिन तुम्हारी बल्लेबाजी क्या है भैया, एकदम झंडू है। अरे जो जिस, जिस हिसाब से तुम्हारी ओपनिंग खेल रही थी, हम सब सोच रहे थे पाकिस्तान वाले मैच जीत जाएंगे, लेकिन जैसे ही तुम्हारी ओपनिंग गई तो सारी टीम चली गई। वाह भाई वाह बाबर कडाबर।